आज के वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं, मैं Nilesh Kumar. तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि स्क्रीन पे कि पार्ट टू जो कि सत्रह बीस से तेईस है, और आज मैं आपको Subsidiary Exam Routine फिर से आपको समझाने वाला हूं Exam से पहले। तो सभी से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन आ रहे थे और बहुत से स्टूडेंट्स पूछ भी रहे थे कि सब्सिडरी एग्ज़ाम में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न था उनको, तो मैं फिर से आपको समझा रहा हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखें तभी आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे। तो सभी से रिक्वेस्ट है अंत तक जरूर देखें, और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब करें। सबसे पहले तो इसको आप थोड़ा सा समझ लें, जो कि इसमें बोला गया है कि सभी छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि दिनांक 22 मार्च 2023 को आयोजित बैचलर पार्ट टू जो कि सत्रह बीस से तेईस की परीक्षा बिहार दिवस के कारण पूर्व निर्धारित अनुसार 23 मार्च 2023 को होगी। तो यह पहला जो मैंने अभी आपको बताया कि जो 22 तारीख को एग्ज़ाम था आपका, 22 मार्च को एग्ज़ाम होने वाला था, और जो कि सत्रह बीस से तेईस है उनका एग्ज़ाम 23 मार्च 2023 को होगा। तो आप समझ गए कि 22 का 22 वाले एग्ज़ाम आपका 23 को होने वाला। उसके बाद मैं Exam Routine थोड़ा सा समझा समझाऊंगा, क्योंकि बहुत से कन्फ्यूज़न थे इसमें। तो सभी से रिक्वेस्ट अंत तक जरूर देखें, और वीडियो हो सकता है लंबा हो मगर आपको समझना है अंत तक। तो सबसे पहले यहाँ पे डेट यहाँ पे देख ले कि revised programme for bachelor part two जो कि सत्रह बीस से तेईस है। मैं सर्किल में भी आपको समझाने का अच्छे से प्रयास कर रहा हूँ, थोड़ा सा वीडियो को अंत तक देखना है आपको, तभी आप अच्छे से आपको डाउट क्लियर कर दूंगा अभी मैं आपको। तो पहला जो है कि आपका एग्जाम दो सीटिंग में एग्जाम होगा आपका। फर्स्ट सीटिंग जो एग्जाम होगा वह दस बजे से लेके एक बजे के बीच होगा, जो कि मैं सर्किल में आपको समझा रहा हूँ। और सेकंड सीटिंग जो आपका एग्जाम होगा वह दो बजे से लेके पाँच बजे के बीच होगा। तो आपका दो शिफ्ट में एग्जाम होगा। उसके बाद आपका इसको थोड़ा सा ध्यान से देखें कि तेरह मार्च 2023 मतलब कि एग्ज़ाम आपका कल से स्टार्ट है, जो कि मंडे है। और फर्स्ट सीटिंग जो एग्ज़ाम होने वाला है वह बीएससी और बीकॉम के छात्रों का होगा। तो एक डाउट क्लियर कर ले, मैं बता रहा हूँ फर्स्ट सीटिंग में जो एग्ज़ाम होगी वह बीएससी और बीकॉम के ही स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम होगा, जो कि आरबी हिंदी है, जो कि 100 मार्क्स का एग्ज़ाम आपका लिया जाएगा। मैं सर्किल में आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं, तो वीडियो को थोड़ा सा अंत तक जरूर देखें आप लोग और समझे जरूर। तो बीएससी और बीकॉम हो गया। उसके बाद आपको तेरह को ही जो एग्ज़ाम होने वाला है वह बीए का होगा, जो कि आरबी हिंदी 100 मार्क्स का एग्ज़ाम लिया है। तो जो स्टूडेंट्स आर्ट्स के हैं, आर्ट्स में आते हैं, वो बीए के स्टूडेंट्स हैं, वो उसका एग्ज़ाम 100 मार्क्स का एग्ज़ाम आपका 13 मार्च 2023 को होने वाला है।
उसके बाद 14 मार्च 2023 को जो कि फर्स्ट सीटिंग जो है वह सिर्फ बीएससी और बीकॉम के ही स्टूडेंट्स का होगा। यहाँ पे देखें बीएससी और बीकॉम दिया हुआ है और एग्ज़ाम जो आपका होगा 14 मार्च को वह होगा नॉन हिंदी 50 मार्क्स का होगा और अल्टरनेट इंग्लिश जो है एमबी और उर्दू भी है और बंगाली भी है, तो उनका भी एग्ज़ाम 50 मार्क्स का जो एग्ज़ाम लिया जाएगा वह 14 तारीख को लिया जाएगा। मैं सर्किल में आपको अच्छे से समझा रहा हूँ तो थोड़ा सा वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखना है। उसके बाद जो बीए के स्टूडेंट्स हैं, तो जो बीए यहाँ पे साफ साफ दे दिया गया है बीए के स्टूडेंट्स हैं जो कि जिसका 50 मार्क्स का हिंदी हो, 50 मार्क्स का हिंदी हो, 50 नंबर का अल्टरनेट इंग्लिश हो, 50 नंबर का उर्दू हो या 50 नंबर का बंगाली हो, तो उनका एग्ज़ाम 50 नंबर वाला एग्ज़ाम जो होगा वह बीए के स्टूडेंट्स का होगा, सेकेंड सीटिंग में होगा। तो आप समझ गए होंगे सबसे ज़्यादा जो कन्फ्यूज़न हो रही थी 13 और 14 की एग्ज़ाम को हो रही थी, तो आप अच्छे से समझ गए होंगे जो मैं आपको बताया हूँ। जो कि 14 को मैंने बताया 50 मार्क्स वाला एग्ज़ाम होगा, यहाँ पे 50 मार्क्स दे दिया गया है और यहाँ भी सेकंड सीटिंग में बीए के स्टूडेंट्स का 50 मार्क्स का होगा। उसके बाद 15 मार्च को देख ले जो कि वेडनेसडे पड़ता है और फर्स्ट सीटिंग जो एग्ज़ाम होगा आपका बीएससी जियोलॉजी होगा, पेपर 2 है और बीए का साइकोलॉजी एग्ज़ाम होने वाला है। उसके बाद सेकंड सीटिंग जो एग्ज़ाम होगा वह बीए के स्टूडेंट्स का होगा, सिर्फ यहाँ पे बीए भी दे दिया गया, मैं सर्किल में समझा रहा हूँ कि आपको अच्छे से समझ आए। तो बीए का होगा, होम साइंस का एग्जाम होगा और आईआरपीएम भी एग्जाम आपका होने वाला है सेकंड सीटिंग में। उसके बाद 16 मार्च 2023 को जो एग्ज़ाम होगा वह होगा बीए के स्टूडेंट्स का होगा, बीए का और बीएससी का होगा जो कि म्यूजिक आते हैं, और बीकॉम का जो एग्ज़ाम होगा वह पीईडी हो, होने वाला है। और वही मैं सेकंड सीटिंग की बात करता हूं तो 16 को बीए के इकोनॉमिक्स का होगा एग्ज़ाम पेपर 2 का और बीएससी का फिजिक्स का होने वाला है। उसके बाद मैं बात करता हूं 17 मार्च 2023 के बारे में। तो 17 मार्च को जो एग्ज़ाम होगा जो कि फ्राइडे पड़ता है, फर्स्ट सीटिंग जो है वह बीए के स्टूडेंट्स का होगा जो कि पॉलिटिकल साइंस है, और सेकंड सीटिंग जो एग्ज़ाम होगा वह BA rural economics paper 2 होने वाला है। इसके बाद 18 मार्च 2023 जो कि सैटरडे पड़ता है और फर्स्ट सीटिंग जो एग्ज़ाम होगा बीए सोशियोलॉजी होगा पेपर 2 का, और सेकंड सीटिंग जो होगा बीए और बीएससी दोनों का होगा जो कि मैथ का पेपर 2 है। उसके बाद 20 मार्च 2023 जो कि मंडे होता है, फर्स्ट सीटिंग जो एग्ज़ाम होगा वह बीए हिस्ट्री का पेपर 2 है और सेकंड सीटिंग जो है वह BA Gandhian thoughts paper 2 होने वाला है।
उसके बाद मैं बात करता हूँ 21 मार्च 2023 जो कि ट्यूसडे पड़ता है, और फर्स्ट सिटिंग जो एग्ज़ाम होगा वह बीएससी बोटनी का होने वाला है और बीए के ज्योग्राफी का एग्ज़ाम होने वाला है जो कि सेकंड सिटिंग होगा, फर्स्ट सिटिंग होगा जो कि पेपर टू है, और second sitting BA philosophy paper two exam होने वाला है। इसके बाद तेरह तेईस मार्च जो है वह लास्ट एग्ज़ाम होगा आपका, यहाँ पे देख ले तेईस मार्च जो एग्ज़ाम होगा वह होगा ट्यूसडे थर्सडे है, और exam BA A I H का होगा, पेपर टू बीएससी केमिस्ट्री होने वाला है और बीकॉम के स्टूडेंट्स का money and banking paper two होने वाला है। और वही बात मैं, मैं करता हूँ इधर सेकंड सिटिंग में, जो कि लैंग्वेज एंड लिटरेचर जो लिए हैं वह हंड्रेड मार्क्स का होगा, और हिंदी पेपर टू है, हिंदी है, उर्दू है, बंगाली है, पाली है एंड संस्कृत, जो कि हंड्रेड मार्क्स का होगा, वो उनका एग्ज़ाम तेईस को होने वाला है। तो आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो ज़्यादा कन्फ्यूज़न जो था वह इंग्लिश और हिंदी के बारे में था, तो एक बार अच्छे से आप समझ लिए होंगे, जो कि मैंने बताया तेरह को जो मैंने बताया था बीएससी और बीकॉम का, जो कि आरबी हिंदी होगा, और सेकंड सिटिंग मैंने बताया था सिर्फ बीए के स्टूडेंट्स का होगा जो कि हंड्रेड मार्क्स का लिया, और पचास नंबर वाला जो एग्ज़ाम लिया जाएगा वह चौदह को लिया जाएगा जो कि बीएससी और बीकॉम का है, जो कि नॉन हिंदी हो गया फिफ्टी मार्क्स का, अल्टरनेट भी फिफ्टी मार्क्स, उर्दू और बंगाली हो गया, और सेकंड सिटिंग जो होगा वह बीए के स्टूडेंट्स का होगा जो कि पचास मार्क्स लिए हैं और अल्टरनेट उर्दू लिए हैं, बंगाली लिए हैं, तो उनका एग्ज़ाम होने वाला है। तो आप वीडियो को अच्छे से समझ गए होंगे, मैं अच्छे से आपको समझाने का भी प्रयास किया हूँ। तो सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दें, शेयर कर दें एंड सब्सक्राइब जरूर करें, और दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।